अरमान, इस रिश्ते को हम क्या नाम दें?
कुछ रिश्ते वो ऐसे होते हैं जिनका नाम ही नहीं होता।
Cheating is a choice.
Choice होती तो छोड़ देता ना मैडम।
नैतिकता का पाठ आप ना ही पढ़ाएं तो बेहतर है।
रखा तो दोनों को ना।
वो सामान नहीं है, आप उनके साथ रहते हो, आपने रखा नहीं है।
सबसे पहले तो पायल की मजबूरी का फायदा उठाया।
मैं मानती हूँ मुझे प्यार हुआ, पर हर किसी को प्यार होता है।
कृतिका डायन भी सात घर छोड़ करके वार करती है।
ओ तेरी भाई साहब, डायन भी सात घर छोड़ के वार करती है। क्या तगड़े वाली तगड़े वाली यहाँ पर लाइन बोलकर कृतिका का मुंह उतारा है, उसकी बेइज्जती की है। भाई साहब उसका फेस देखने वाला था। मैं तो अब खुश हूँ जिस तरह से ये फिनाले में गए, उछल रहे थे, ठीक है, लेकिन फिनाले में जिस तरह से Media ने इनको ट्रोल किया है, Media ने इनकी ऐसी तैसी की है। अरमान को भी बोला गया है कि भैया इस रिश्ते को क्या नाम दूं, ठीक है, तो इसको तुम चॉइस बोलते हो या फिर चीटिंग बोलते हो? तो वो बोले भैया ठीक है, मैं रखा तो हुआ है ना अपने साथ। Media की तरफ से बोला जाता है कि भैया रखा नहीं हुआ है, वो कोई सामान नहीं है, तुम उसके साथ रह रहे हो। तो इस तरह से भैया तगड़ी वाली क्लास लगाई गई है और इस क्लास का नतीजा ये रहा है कि जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म होती है, भैया ये है अंदर जाते हैं, जी हाँ घर के अंदर जाते हैं जैसे ही, मतलब वैसे ये गार्डन एरिया में पूरा हुआ है, और जैसे ही घर के अंदर जाते हैं तो कृतिका बहुत ज़्यादा रोती है। पहले तो वो अच्छे से जवाब देती है सामने से, और उसे बोला जाता है कि भैया डायन होती है ना डायन, वो सात घर छोड़ के वार करती है, लेकिन तुमने तो अपनी ही फ्रेंड के घर वार किया है। तो ये चीज़ें हैं उसको बोली जाती है, वो बोलती है कि भैया ये प्यार था, प्यार था इसलिए। तो बोलती है कि भैया प्यार था फिर अपनी ही घर फ्रेंड के घर ये सब करना था क्या? तो इस तरह से उसको ट्रोल किया गया और बहुत गंदी वाली कंडीशन इनकी हो गई थी। अरमान को ये भी बोला गया कि जो पायल मलिक है वो बाहर आपसे डिवोर्स का बोल रही है, वो आपको डिवोर्स देना चाहती है। तो ये चीज़ सुनकर वो बोलते हैं कि नहीं ऐसा तो नहीं है, अगर ऐसा होता तो वो कपड़े क्यों भेजती। और मैंने गाइज आपको पहले भी बताया था कि इन लोगों का ड्रामा रहता है, सिर्फ ये सिर्फ ड्रामा करते हैं व्यूज़ पाने के लिए। पायल मलिक सिर्फ ड्रामा करती है कि भैया डिवोर्स करूंगी, ये करूंगी। पहले भी वो बहुत कर चुके हैं, जब बिग बॉस से आने से पहले वो ऐसे ड्रामे करते थे कि आज मैं कृतिका को मारूंगी, आज कृतिका ने मेरे साथ गलत कर दिया, ठीक है, इस तरह के वो वीडियो डालती थी, आज मैं अलग होके जा रही हूँ, घर छोड़ के जा रही हूँ। ये लोग ऐसे वो लोग डालते हैं कि ताकि व्यूज़ आ सके, व्यूज़ के चक्कर में उसने डाला। तो यहाँ पर Arman Malik ने एक्सपोज कर दिया कि भैया अगर ऐसा था तो वो कपड़े क्यों भेजती। और बाद में जैसे वो घर के अंदर जाते हैं, Media खत्म, Media राउंड जब खत्म हो जाता है, फिर वो बोलते नजर आते हैं कि भैया मैं कैसे जवाब दूं Media को, ठीक है, अब मैं हर टाइम ही बस मेरे रिश्ते पे सवाल उठाया जा रहा है, भैया तुमने ऐसा कांड किया है तो वो अब सवाल तो उठेंगे। और वो बोल रहे कि यार अब मैं देखो Media ने जिस तरह से मुझे टारगेट किया है ना, अब मैं जैसे ही घर से निकलूंगा सीधा चंडीगढ़ पहुंचूंगा, फ्लाइट लूंगा, मैं तो भैया Media के सामने अब नहीं आने वाला। तो भाई साहब तगड़े वाली यहाँ पर क्लास लगाई है, ऐसी की तैसी कर दी है, बैंड बजा दी है। और ये देखकर फैंस है वो कुछ नज़र आ रहे हैं कि भैया और जाओ फिनाले में, और जाओ, तुमने मतलब कि जहाँ पर जिस तरह से टारगेट किया है बाकी लोगों को, विशाल शिवानी को जिस तरह से तुमने गंदा बोला तो उसका नतीजा अब तुम्हें मिलेगा। और अब Arman Malik को ज़्यादा टारगेट किया गया और यहाँ पर कृतिका को ज़्यादा टारगेट किया गया। यहाँ पर मैं आपको बताऊँ तो कटारिया को भी टारगेट किया गया है, सना मकबूल को भी टारगेट किया गया है। तो ये तीन चार लोग हैं जिनको ज़्यादा टारगेट किया गया है।
इस पर गाइज आप क्या बोलोगे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे। और यहाँ पर तगड़ी वाली क्लास लगी है कृतिका की, अरमान की, आप खुश है कि नहीं है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसके साथ गाइज आप हमें फॉलो कर ले Instagram पे, यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर ले, आपको पता लगातार हम आपको BB OTT season 3 की हर एक अपडेट दे रहे हैं।